Hey guys, welcome back to the Nifty post market analysis with us at team Agla Dalal. तो अगर आपने हमारा कल का वीडियो ना देखा हो या हमारे पूरे हफ्ते के वीडियोस ना देखा हो तो उसका पूरी लिस्ट आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप उससे देख सकते हैं कि हमारी क्या एनालिसिस थी और हम कैसे प्रेडिक्ट कर रहे हैं जो हम लेवल्स प्रेडिक्ट कर रहे थे। तो कल का अगर आप हमारा देखेंगे कि जो हमने लेवल्स प्रेडिक्ट किए थे, हमने कहा था कि इस कैंडल का लो ब्रेक होते ही आप इस लेवल के टारगेट्स अचीव कर सकते हैं और आप देखेंगे कि आज वो अचीव हुआ है। हमने ये भी कहा था कि निफ्टी की जहां तक हो सके ओपनिंग फ्लैट होनी चाहिए आज, और आप देखेंगे कि ज्यादा गैप, गैप डाउन मूवमेंट नहीं था और ये एक अप मूव था और ये फिर अपने टारगेट को वन शॉट में हिट कर गया है। तो ये हमको समझना पड़ेगा कि निफ्टी अगर हमारे जोन में ही ओपन करेगी अगर, तो हम उस, उस टारगेट्स के लिए, अ, प्रयास करेंगे, वरना हम उस लेवल पे प्रयास नहीं करेंगे। तो आज देखते हैं कि आज निफ्टी ने क्या किया है। आज निफ्टी ने एक gap up, uh, gap down move देके एक रीटेस्ट और एक, अ, डाउन मूव और एक रीटेस्ट दिया है। तो आपको अगर पता है तो यूएस ने आज फेड हाइक की, अ, डेट है और यूएस गवर्नमेंट अनाउंस करेगी। यूएस गवर्नमेंट जब अनाउंस करेगी तो इंडियन गवर्नमेंट भी उसी को रेप्लिकेट करती है। तो आज बीटीएसटी या कोई पोजीशंस कैरी करना बहुत अनसेफ है कि कुछ भी हो सकता है कल। तो अभी कल के लिए हम रखेंगे थोड़ा रूम अप मूव के लिए भी और डाउन मूव के लिए भी। तो आ-, आज की निफ्टी की क्लोजिंग हुई है 17,715 पे। अब अगर नि-, कल हमारे फेवर में आता है कुछ, मार्केट में अपवर्ड मूवमेंट आती है, तो हम 17,818 के ऊपर ही लॉन्ग होंगे, ठीक है। ये क्यों होंगे? क्योंकि हमको कम से कम 100 पॉइंट का बफर चाहिए कि गैप अप मूवमेंट आ जाए। तो अगर इस जोन तक भी गैप अप खुल जाए तो हम एक लॉन्ग एंट्री में 17,818 पे एंट्री करेंगे और हमारे टारगेट्स होंगे 17,868 टारगेट 1 और टारगेट 2 होगा 17,912। हमें अप मूव में थोड़े कंजर्वेटिव टारगेट्स रखने पड़ेंगे क्योंकि हो सकता है कि मार्केट में वोलेटिलिटी हो कि ये एंटर कर जाए आपका, अ, ट्रेडिंग जोन और ये शायद एक पुल बैक दे दे। तो हमको थोड़े कम टारगेट्स रखने पड़ेंगे अपसाइड के लिए कल के लिए। अभी हमने ये टारगेट्स क्यों चूज किए हैं? देखिए, जब आप इस जोन को ब्रेक करते हैं तो आप देखिए आप इस जोन की इस, इसका सपोर्ट, इसका रेजिस्टेंस और भी ब्रेक कर जाते हैं, तो आप देखेंगे कि ये एंट्री पॉइंट काफी, अ, अ, वेल चोजन है हमारी तरफ से। अगर आप एक रिस्की ट्रेडर हैं तो आप सेवनटीन सेवन एटी सेवन पे भी एंट्री ले सकते हैं इधर।
अगर आप एक एग्रेसिव ट्रेडर हैं, बट कंजर्वेटिव ट्रेडर 17,818 पे ही एंट्री लें। अभी बात करते हैं टारगेट्स की, तो टारगेट्स हमने 17,868 क्यों चूज किया है? देखिए, आप देखिए ये सपोर्ट है यहाँ, ये सपोर्ट जब यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर अगर ये पुल बैक जोन आएगा तो इस सपोर्ट जोन से आ सकता है। तो ये सपोर्ट जोन हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है और आप देखेंगे कि यही यहाँ पर रेजिस्टेंस जोन भी है। तो रेजिस्टेंस टर्न सपोर्ट जो जोन होते हैं, ये जोन हमारे लिए काफी क्रिटिकल होते हैं क्योंकि यहाँ पर प्राइस एक्शन अपना काम करेगा, बड़े प्लेयर्स अपनी सेलिंग और बाइंग करेंगे, इसलिए हमारा ये टारगेट होगा टारगेट टू में। और टारगेट थ्री अगर आप देखेंगे तो ये हमारा टारगेट थ्री होगा क्योंकि ये हमारा हाई था पिछले दो दिन का। ये हाई हमारा, इसके ऊपर हमें कोई लॉन्ग पोजीशन कैरी नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि यहाँ पर रिवर्सल के चांसेस सबसे ज्यादा हैं। तो ये एनालिसिस हमने 15 मिनट्स पे किया है क्योंकि हमने अपने पहले के वीडियोस में डेली पे एनालिसिस किया हुआ है। अब अगर हम देखें शॉर्ट ट्रेड में कैसे एंटर करना है तो वो हम अभी देखते हैं। तो अगर शॉर्ट ट्रेड में हमें एंटर करना है, हम देखेंगे कि हमारा डेज लो जो है ये पहले ब्रेक होना चाहिए। ये हमारा आज का फर्स्ट टारगेट था और हमारा सेकेंड टारगेट ये था। तो अगर अभी हमें डाउन मूव में कंटिन्यू करना है तो हमें अपना डेज लो जो आज का फर्स्ट टारगेट था उसको ब्रेक करने के बाद ही हम सेकेंड टारगेट पे जाएंगे ना। अगर हमारा वन ही पूरा नहीं होगा तो हम टू तक कैसे जाएंगे? तो क्योंकि हमारी एंट्री आज ब्रीच हो गई और हम फर्स्ट टारगेट पे पहुंच गए हैं, तो जैसे ही हमारा फर्स्ट टारगेट ब्रीच होगा हम सेकेंड टारगेट तक चले जाएंगे। तो ये हमारा एंट्री होगा शॉर्ट के लिए। ये एंट्री क्यों है? क्योंकि ये एक सपोर्ट जोन भी बन सकता है और ये सपोर्ट जोन बना है। जैसे हमने लॉन्ग में बात की थी, ये रेजिस्टेंस है और ये सपोर्ट बन गया है, तो ये, ये जोन काफी इंपॉर्टेंट होता है प्राइस एक्शन में। तो यहां पर ये सपोर्ट है, अगर ये कल यहां गैप डाउन होके थोड़ा भी नीचे भी खुल जाए, हमारा टारगेट हल्का सा आ, की तरफ खुल भी जाए, तो भी हम एक शॉर्ट ट्रेड में जा सकते हैं टारगेट वन के लिए। पर हमारे स्टॉप लॉस आपको बहुत उस डे के ओपनिंग के आसपास लगाने पड़ेंगे, क्योंकि हम इतना लंबा स्टॉप लॉस, ये स्टॉप लॉस नहीं मान के चल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा स्टॉप लॉस होगा। तो ये हमारा जैसे ही resistance turn support zone break हो जाएगा, हम इस कंसोलिडेशन पे जो कल का हमारा टारगेट टू था वो आज का हमारा टारगेट वन हो जाएगा। और जो दूसरा हमारा जोन होगा वो होगा 17546। इस जोन में आप देखोगे फिर से आपको यहां सपो-, यहां पर सपोर्ट मिल रहा है, यहां सपोर्ट मिल रहा है, यहां सपोर्ट मिल रहा है, तो प्राइस एक्शन यहां से फिर सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। तो इसीलिए हमारा सेकेंड टारगेट होगा 17546।
अगर निफ्टी की बहुत कल मूवमेंट हो और आपके टारगेट के पास ही जाके इतनी गैप डाउन में भी खुल जाए तो आप वो ट्रेड नहीं लीजिएगा। आप निफ्टी के उसी दिन के मूवमेंट को एनालाइज करके फिर प्राइस एक्शन पे कोई ट्रेड लीजिएगा। तो आज के लिए हमारा लेवल ये है और कल देखेंगे क्या होगा, क्योंकि कल यूएस फेड्स अपना रेट हाइक करेंगे। इसका डायरेक्ट इंपैक्ट इंडिया पे भी पड़ेगा क्योंकि यूएस मार्केट्स को वर्ल्ड मार्केट्स फॉलो करेंगे ही करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, देखते हैं कल क्या होता है निफ्टी में। और ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट से जुड़े रहने के लिए you have to like, share and subscribe to our channel ताकि आपकी एनालिसिस और एक्यूरेट हो। ठीक है, सी यू सून देन.